नमस्कार दोस्तों, आज इस video में groww के ऊपर पूरी डिटेल में रिव्यू आपको देंगे। इस video में आपको groww के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलेगा। अगर आप groww के यूजर हो या यूजर बनने वाले हो तो इस video को ज़रूर से देखना। अगर आप इस video को आखिर तक देख लेते हो तो मेरे ख्याल से groww के ऊपर आपको किसी और रिव्यू video को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हमने groww को ओपन कर रखा है। यहाँ पे groww की जो रेटिंग है 3.1 है मार्केट के अंदर। groww फिलहाल नंबर वन ब्रोकर बन चुका है इंडिया के अंदर। 2017 के अंदर groww को स्टार्ट किया गया था। इसके अभी सबसे ज़्यादा एक्टिव क्लाइंट है जो कि है eighty four lakh twenty thousand eight hundred three. ये डाटा है जनवरी 2024 का। इसके कौन कौन से प्रोडक्ट है जिसके अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो groww के थ्रू। जैसे कि groww आपको अलाउ करता है, आप इक्विटी के अंदर यहाँ पे आराम से ट्रेड कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। groww आपको फ्यूचर एंड ऑप्शन का भी यहाँ पे ऑप्शन देता है जिसमें आप फ्यूचर एंड ऑप्शन के अंदर भी ट्रेड कर सकते हो। लेकिन groww के थ्रू आप कमोडिटी और करेंसी के अंदर ट्रेड बिल्कुल भी नहीं कर सकते। ये दो ऑप्शन groww के अंदर अभी के टाइम में बैन है, बंद है। उसके बाद में इनके जो brokerage प्लान है वो एक ही प्लान है, सिंगल प्लान इनका है, कोई दूसरा प्लान नहीं देखने को मिलेगा। groww के अंदर आपको अकाउंट ओपनिंग के लिए कोई भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, अकाउंट ओपनिंग यहाँ पे फ्री है। groww के अंदर आपको अकाउंट मेंटेन करने के जो पैसे बाकी ब्रोकर आपसे चार्ज करते हैं वो भी यहाँ पे जीरो है। आपको अकाउंट ओपनिंग और अकाउंट मेंटेनेंस चार्जेस बिल्कुल भी देने की यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। brokerage की बात कर लेते हैं। brokerage यहाँ पे zero point zero five percent लेता है, इक्विटी डिलीवरी brokerage है ये, ठीक है। इक्विटी इंट्राडे के अंदर यहाँ पे zero point zero five percent लेगा। इक्विटी फ्यूचर brokerage आपसे बीस रुपये चार्ज किया जाएगा। इक्विटी ऑप्शन brokerage आपसे बीस रुपये चार्ज किया जाएगा। यानी फ्यूचर और ऑप्शंस के अंदर अगर आप ट्रेड करते हो तो groww आपसे बीस रुपये पर ट्रेड के चार्ज करेगा। जबकि आप इक्विटी इंट्राडे और इक्विटी डिलीवरी के अंदर कोई शेयर को बाय करोगे, यानी आप इंट्राडे ट्रेडिंग करोगे या फिर डिलीवरी में जैसे कि आप लॉन्ग टर्म के लिए कोई शेयर बाय कर रहे हो तो उस पर आपको zero point zero five percent का brokerage देना पड़ेगा। उसके बाद में यहाँ पे मार्जिन की बात करते हैं तो मार्जिन आपको इक्विटी डिलीवरी के अंदर कोई भी मार्जिन नहीं मिलेगा, लेकिन यहाँ पे इंट्राडे के अंदर आपको काफ़ी अच्छा मार्जिन देखने को मिल जाता है। करीबन आठ गुना मार्जिन यहाँ पे groww आपको प्रोवाइड करता है। इक्विटी फ्यूचर मार्जिन यहाँ पे जीरो है, इक्विटी ऑप्शन मार्जिन यहाँ पे जीरो है। बाकी सब यहाँ पे मैं अभी कैलकुलेट करके आपको बता देता हूँ कि आपको किस हिसाब से यहाँ पे brokerage देना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे आप मान लेते हैं दस क्वांटिटी बाय करते हो, शेयर है सौ शेयर की, जो सौ शेयर मतलब दस क्वांटिटी बाय करोगे और जो आपकी एक शेयर की प्राइस है वो यहाँ पे हज़ार रुपये है।
हमें दस क्वांटिटी चाहिए, एक शेयर की प्राइस है हज़ार रुपये, तो दस की कितनी होगी, दस हज़ार रुपये, ठीक है। यहाँ पे हम एन एस ई एक्सचेंज है उसको सेलेक्ट करेंगे, कैलकुलेट ब्रोकरेज के ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए टर्नओवर हमारा दस हज़ार लगेगा, ठीक है। फिर वो ब्रोकरेज वगैरह मिला करके कितना बन जाता है, यहाँ पे ब्रोकरेज वगैरह मिला करके दस हज़ार छः रुपये आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। दस हज़ार छः रुपये पॉइंट सिक्स वन यहाँ पे और ऐड कर सकते हो, इतना ब्रोकरेज आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, मतलब छः पॉइंट छः एक। टोटल टैक्स और चार्जेस यहाँ पे देख सकते हो, ये कब देना पड़ेगा, इंट्राडे के अंदर। उसके बाद मैं यहाँ पे डिलीवरी के ऊपर क्लिक करता हूँ। अगर आप डिलीवरी के अंदर यहाँ पे शेयर बाय करेंगे तो डिलीवरी के अंदर यहाँ पे आपको टोटल टैक्स और चार्जेस देने पड़ेंगे सत्रह रुपये इक्यासी पैसे। और फिर यहाँ पे फ्यूचर के ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्यूचर के अंदर यहाँ पे चौबीस रुपये और जीरो चार पैसा यहाँ पे टोटल टैक्स और चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। ये किस हिसाब से ले रहा है वो यहाँ पे इन्होंने दे रखा है कि कौन कौन से चार्जेस यहाँ पे कट रहे हैं। यहाँ पे एक्सचेंज चार्जेस हो गया, जीएसटी हो गया, ये सब मिला करके यहाँ पे चौबीस पॉइंट जीरो चार यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे तीस रुपये सोलह पैसे आपको टोटल देने पड़ते हैं अगर आप ऑप्शंस के अंदर groww के थ्रू ट्रेड करते हैं। क्वांटिटी हमने बताया जैसे जैसे क्वांटिटी चेंज होगी यहाँ पे ये brokerage भी चेंज होगा इंट्राडे और डिलीवरी के अंदर। तो इस तरह से दोस्तों यहाँ पे आपको क्वांटिटी इंक्रीज करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि सौ क्वांटिटी बाय करूँगा मैं दस हज़ार रुपये पर शेयर की प्राइस के हिसाब से, तो मैं कैलकुलेट करता हूँ। ऑप्शंस के अंदर यहाँ पे देख सकते हो, जैसे मैंने सौ क्वांटिटी की तो यहाँ पे eighty nine point one nine total tax और चार्जेस आपको देने पड़ रहे हैं। फ्यूचर्स के अंदर बात करते हैं तो twenty eight point zero one यहाँ पे देना पड़ रहा है। डिलीवरी के अंदर भी देखोगे तो one hundred forty two point seven two brokerage पूरा लग रहा है। ये सारा टोटल टैक्स और brokerage आपको देना पड़ रहा है। इंट्राडे के अंदर बात करेंगे तो इंट्राडे के अंदर three zero point seven two total tax और चार्जेस आपको देना पड़ेगा। तो इस हिसाब से मैंने आपको बता दिया कि जैसे जैसे क्वांटिटी बढ़ाओगे वैसे वैसे आपका brokerage भी बढ़ता जाएगा। ये groww के सारा कुछ मैंने आपको कैलकुलेट करके भी आपको दिखा दिया। और इस तरह से दोस्तों groww के बारे में आपको जानने को मिला होगा। यहाँ पे एडिशनल फीचर्स क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको एस एम एस अलर्ट मिलता है, बाकी ये जो सर्विसेज दिख रहे हैं आपको रिसर्च रिपोर्ट ये सब नहीं मिलेगा। फ्री कॉल जो होती है ट्रेडिंग के लिए वो भी नहीं मिलेगी। थ्री इन वन अकाउंट आपको नहीं मिलेगा। मार्जिन फंडिंग आपको कम मिलेगी, मार्जिन अगेंस्ट शेयर ये भी नहीं मिलेगा। और अदर इसके इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस है, जैसे कि आप म्यूचुअल फंड में groww के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। आईपीओज में अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो वो भी किए जा सकते हैं, लेकिन बॉन्ड और डेप्थ के अंदर आप groww के थ्रू इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते।
एक्सचेंज ट्रेड फंड्स के अंदर आप यहाँ पे कर सकते हो, बाकी इंश्योरेंस यहाँ से groww के थ्रू नहीं हो सकता। यहाँ पे चार्जेस के हिसाब से रेटिंग है इसकी थ्री, अनस्टेबिलिटी की रेटिंग है थ्री और कस्टमर सर्विस की रेटिंग है थ्री पॉइंट फाइव। तो मेरे भाई आपको groww के बारे में सब कुछ जानने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, बाकी comment करके बताइए कि आपका डीमेट अकाउंट कौन से ब्रोकर के अंदर है। बाकी मैं मिलूंगा किसी और नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो में।